हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो सारे के सारे? आज के इस लेक्चर में हम स्टार्ट कर रहे हैं अपना chapter number 11, that is your computer network 2। Okay, अगर हम बेसिकली इसकी बात करें तो क्या वास्तविकता में ये नया चैप्टर है? जी बिल्कुल नहीं। क्या किया गया है कि आपकी जो बुक है उसने एक चैप्टर को स्प्लिट करके दो चैप्टर में कर दिया है, 1 और 2। ये चैप्टर हमारा computer network ही है। आज हम टॉपिक कवर कर रहे हैं that is network device. Okay, so अब इस देखो नेटवर्क डिवाइस में जहाँ जहाँ क्वेश्चंस बन रहे होंगे मैं आप लोगों को बता दूंगा कहाँ कहाँ आपके क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो मेक श्योर कि आप वो लेक्चर को ध्यान से पूरा लेक्चर देखना और सही से थ्योरी को समझ लेना, बिकॉज अगर आप समझ लोगे तो ही आपके लिए बेनिफिट्स, बेनिफिशियल होगा, वरना फिर तुम्हें रटना पड़ेगा और वो तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा दिक्कत दे सकता है। सो, सबसे पहले बात करते हैं what is a modem. Modem हम सबने देखा होगा। मॉडम भैया क्या होता है? मॉडम से बेटा हम इंटरनेट चलाते थे जब ये फोर जी नहीं था। थ्री जी के टाइम पर हम क्या करते थे, थ्री जी टू जी जब हम नेट यूज़ किया करते थे तो हम रिचार्ज कराते थे और एक आपका पेन ड्राइव की तरह एक डिवाइस होती थी जिसको हम कहते थे मॉडम, ओके, जिसकी हेल्प से हम उसमें सिम डाल के नेट चलाया करते थे। So modem is a computer peripheral devices. Peripheral devices का मतलब होता है वो डिवाइसेस, पेरिफेरल डिवाइसेस का मतलब होता है इनपुट डिवाइस बेसिकली, ठीक है, इनपुट डिवाइस। अगर आपसे पूछा जाए पेरिफेरल डिवाइस कौन कौन से होते हैं, तो जो भी आपके इनपुट डिवाइसेस होते हैं, जैसे कि कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, ठीक है, ये सभी आपके क्या है, पेरिफेरल डिवाइसेस हैं। That allows you to connect and communicate with other computers via telephone lines. जो ये मॉडम है इसमें से देखो इसका जो एम ओ है इस ये रिप्रेजेंट करता है मॉड्यूलेटर को, एंड डी ई एम है इट रिप्रेजेंट करता है डी मॉड्यूलेटर को। अब भैया एक्चुअली ये मॉड्यूलेटर डी मॉड्यूलेटर क्या होता है, देखो, सो मॉडम का काम होता है that is it convert digital को एनालॉग में कन्वर्ट करता है, ठीक है, तो हम इस प्रोसेस को कहते हैं modulator. Okay, and at the sender side it converts back analog signal to digital signals, इसको हम कहते हैं demodulation at the receiver side. Okay, बात समझ में आ गई मॉडम की कहानी। नाउ अब कितने टाइप्स के मॉडम होते हैं, तो मॉडम हमारे होते हैं दो टाइप्स के, that is internal modem and one is external modem. Internal modem क्या होता है, it refers to the modem that is fixed within a computer, यानी कि अगर आपके कंप्यूटर के अंदर मॉडम लगा हुआ है, ओके, इसको हम कहते हैं that is what, internal modem. जैसे कि आपने देखा होगा आज के आपके जो कंप्यूटर्स होते हैं उसमें वाईफाई लगा होता है, ठीक है, तो आप वाईफाई की हेल्प से कनेक्ट कर सकते हैं, जैसे आपका डायल अप हो गया और वायरलेस मॉडम्स लगे होते हैं। देन एक्सटर्नल मॉडम की हम बात करेंगे। अब एक्सटर्नल का मतलब क्या होगा, वो मॉडम जो हम अलग से अपने कंप्यूटर में लगाएंगे, ओके, जैसे आपके दो टाइप के हो गए यहाँ पर, यूएसबी मॉडम हो गया और केबल मॉडम हो गया। तो अब बेटा यहाँ से क्वेश्चन क्या बन सकता है, क्वेश्चन ये बन सकता है what is modem and write types of modem and write types of modem.
बात समझ में आ गई ना? Then we have RJ45 की बात करते हैं। RJ45 का इसका फुल फॉर्म है that is registered jack 45। क्या फुल फॉर्म है? Registered jack 45। It is an 8 wire connector. ये क्या है? RJ45 क्या है बेटा? ये आपका 8 वायर कनेक्टर होता है। Okay, and which commonly use to connect computers on LAN. Local area network में जब हम अपने कंप्यूटर से कनेक्ट करते हैं तो हम किसका यूज करते हैं? RJ45 का। बेसिकली जो आपकी स्कूल की कंप्यूटर लैब है उसके अंदर आपने एक ब्लू कलर की केबल देखी होगी अपने कंप्यूटर्स में, ठीक है, तो वो होती है आपकी RJ45 केबल होती है, जिसके थ्रू सारे कंप्यूटर्स आपके कनेक्ट किए जाते हैं। Then we have NIC। इसको ध्यान से समझ लेना। नेटवर्क इंटरफेस कार्ड, जितने भी आपके डिवाइसेस हैं बेटा इनके फुल फॉर्म समझ लेना, ध्यान से याद कर लेना, जिससे कि आपके एक नंबर में नहीं कटने चाहिए, एक नंबर आपका कटना नहीं चाहिए। That is, it is also known as TAP, that is terminal access point. Okay, क्या है? Terminal access point. And NIU, that is network interface unit, and TAP means terminal access point. So अब ये क्या करता है NIC? It is a device that is attached to each of the work station. Work station का मतलब क्या हुआ? That is computer and the server, which helps the workstation establish all important connections with the network. Basically अगर आपको साफ शब्दों में समझाऊं तो हम NIC की हेल्प से ही इंटरनेट से कनेक्ट हो सकते हैं। So every NIC has a unique number saying it is known as node address. देखो हर NIC का क्या होता है? एक यूनिक नंबर होता है, ठीक है, जिसको हम कहते हैं दैट इज नोड एड्रेस। क्या बोलते हैं? We call it as node address. And the physical address assigned by the NIC manufacturer, जिसने वो कार्ड बनाया हुआ है उसने एक उसको फिजिकल एड्रेस दिया होता है, जिसको हम कहते हैं that is we call it as MAC address. तो यहाँ से अगर आपसे पूछा जाए व्हाट इज मैक एड्रेस, तो हम क्या कहेंगे कि एनआईसी मैन्युफैक्चरर ने जो हमको फिजिकल एड्रेस असाइन किया है उस कार्ड के लिए, ओके, वो हमारा होता है MAC address. So it is a 6 byte address, it is separated by column. Now ये कुछ इस तरीके का होता है आपका, देख सकते हो आप इस तरीके से। इसमें the first digit is manufacturer ID and last 6 digit is the card number. तो आप देख सकते हो कि आपका कार्ड नंबर यहाँ पर क्या है, लास्ट की 6 डिजिट जो है वो आपकी कार्ड नंबर हो गई, और जो आपका फर्स्ट डिजिट, डिजिट है that is your manufacture ID. Okay.
Moving forward, next we have Ethernet card. अब भैया इथरनेट कार्ड क्या होता है समझो। Ethernet card are network adapters design to support wired Ethernet connections. देखो जो हम वायर की हेल्प से एक इथरनेट केबल आपने देखी होगी, ओके, हम जब वो लगाते हैं तो इथरनेट कार्ड चाहिए होता है, ओके, तभी आपके कंप्यूटर में उस केबल से इंटरनेट चल सकता है। और आपने ऑप्टिकल फाइबर देखा होगा तो आपने वो केबल देखी होगी कि हम एक केबल अपने फाइबर में लगाते हैं और केबल अपने कंप्यूटर में लगा लेते हैं, ओके। या कह लो कि आपके इसमें कुछ एक इस प्रकार से पोर्ट होता है, लाइक दिस, कुछ इस तरीके से आपके लैपटॉप में एक पोर्ट होगा, this is for the Ethernet cable. और इथरनेट केबल का हम यूज़ करते हैं किस लिए, आपका इंटरनेट को कनेक्ट करने के लिए, ठीक है। It is a wired mode of, ये वायर्ड मोड में जाएगा। Now we will talk about hubs. Hub क्या होते हैं भैया, देखो hub is a device which is used to connect several computer together. यहाँ से ध्यान से समझो, जब हमें बहुत सारे कंप्यूटर को कनेक्ट करना होता है एक टोपोलॉजी में, तो हम क्या करते हैं, हब का यूज करते हैं, okay. Connect several computers together, it provides centralized connection to several computers with a central node और सर्वर। तो बेसिकली हम क्या करेंगे कि सारे कंप्यूटर्स को कनेक्ट कर देंगे, पहले ऑल कंप्यूटर को कनेक्ट करेंगे हम किससे, हब से, देन फिर हम उसको सर्वर से कनेक्ट कर रहे होंगे, ओके। नाउ अब इसमें आपके दो टाइप के हब होते हैं, एक्टिव हब और पैसिव हब, ओके। इतना ही आपको इसमें जानने की जरूरत है। Then we have switches. अब स्विच क्या होता है? A switch is a hardware device. What? A switch is a hardware device used to divide or segment the network into smaller subnets or LAN. यानी कि जब भी आपको अपने नेटवर्क को, जब भी आपको अपने नेटवर्क को बेटा डिवाइड करना होता है किसमें, स्मॉलर नेटवर्क के अंदर, okay, in the smaller network, तब हम यूज करेंगे इसको, then we will use switch को यूज कर रहे होंगे। Now functions of a switch क्या होता है, देखो the functions of switch is responsible for forwarding a data packet और अ स्पेसिफिक रूट और सेगमेंट। इसका काम है कि आपको डेटा के जो पैकेट्स थे उनको प्रॉपर अपने रूट पर पहुंचा देना, okay. Now for this purpose, इसलिए स्विच क्या करेगा, switch establishes a temporary connection, source और डेस्टिनेशन के बीच में एक टेम्परेरी कनेक्शन बनाएगा और आपका जो डेटा है वो वहां पर पहुंचा दिया जाएगा प्रॉपर। जैसे डेटा पहुंच जाएगा वैसे ही आपका स्विच जो है कनेक्शन को टर्मिनेट कर देगा।
एक सबसे इंपॉर्टेंट डिवाइस है दैट इज अ रिपीटर, और इस पर क्वेश्चन भी आपको मिलेगा। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि भैया हमको कौन सी डिवाइस कब यूज करनी है, ये मैं आपको करवा दूंगा। That is the repeater is is a hardware device use in a network to amplify weak signals. इसका काम क्या होता है, देखो जब सिग्नल बहुत लॉन्ग डिस्टेंस पर ट्रेवल करते हैं तो सिग्नल वीक हो जाते हैं। जैसे कि हम कहीं भी ट्रेवल कर रहे होते हैं तो हम चल लेते हैं, थक जाते हैं ना, फिर हम क्या करते हैं, अब हमको खाना चाहिए, खाने से क्या होता है हम रिचार्ज हो जाते हैं, या फिर हमें नींद चाहिए जिससे हम रिचार्ज हो जाएंगे। तो बेसिकली क्या होगा, जब सिग्नल बेटा बहुत लॉन्ग डिस्टेंस को ट्रेवल करेगा तो सिग्नल भी हमारा वीक हो जाएगा। जब सिग्नल वीक होगा तो हमें उसको वापस एम्पलीफाई करना है। क्या करना है, एम्पलीफाई करना है। एम्पलीफाई करने के काम में आएंगे आपके, that is your repeaters will help you to amplify the signal. Okay, function of repeater क्या है, that is it receives an incoming signal from one device and retransmit it formatting into the other. यानी कि अगर यहां से सिग्नल आ रहा है आपका, ठीक है, और ये गया आपका रिपीटर के अंदर और ये यहाँ से निकल जाएगा एम्पलीफाई होकर के, क्या होकर के, एम्पलीफाई होकर के ये सिग्नल निकल जाएगा। नाउ तो there are two types of, there are two types. कौन कितने टाइप होते हैं, पहला होता है आपका एम्पलीफाई रिपीटर, दूसरा होता है सिग्नल रिपीटर। ओके, तो ये भी आप एक बार देख लो, टाइप्स आप बस पता रखो, बहुत ज़्यादा डीप जाने की ज़रूरत आपको नहीं है, एक बार इनको भी देख लो। तो एम्पलीफायर सिग्नल क्या करता है, ये एम्पलीफाई करता है इनकमिंग सिग्नल्स को, ठीक है, and it amplifies both signal and any concurrent noise. Signal को भी एम्पलीफाई करेगा और नॉइस को भी ये एम्पलीफाई करेगा, यानी कि रिमूव कर देगा। अच्छा, तो भैया सिग्नल रिपीटर क्या करेगा, देखो these repeater remove the filter and noise from the incoming signals and retransmit the same. Okay, यानी कि ये आपका पहली चीज तो बेटा नॉइस तो हटाएगा ही हटाएगा, ठीक है, जो सिग्नल आया उससे, और इस सिग्नल को वैसा ही बना देगा जैसा ही सिग्नल सोर्स से चला हुआ था। ये काम है सिग्नल रिपीटर का। Okay, now we have bridge. What bridge? A bridge is a device that helps you to link between two networks. अगर आपको कहीं पर दो नेटवर्क जोड़ने हैं, ठीक है, अगर मान लो हमें नेटवर्क ए और नेटवर्क बी को जोड़ना है तो हम क्या करेंगे, वी विल यूज ब्रिज। और ये आप क्वेश्चंस जो है, ये भैया क्वेश्चंस कैसे आएंगे, क्वेश्चन इससे ऐसे आएगा, एक बेटा पांच मार्क का क्वेश्चन होगा, उसमें आपसे पूछा जाएगा which device here Ram will use to connect two networks in his company. तो हमें ध्यान रखना है कि दो नेटवर्क कनेक्ट कौन करता है, ब्रिज हमारा जो है वो दो नेटवर्क को कनेक्ट।
कर रहा होता है। Okay, then we have router. अब ये राउटर क्या होता है? A router is a device that forward data from one network to another. अगर हमें एक नेटवर्क से दूसरे नेटवर्क में डेटा क्या करना है, पहुंचाना है, तो हम क्या करेंगे, राउटर का यूज कर रहे होंगे। And router works like a bridge. Router क्या कर रहा है भैया, ब्रिज, ब्रिज की तरह काम करता है, लेकिन ये डिफरेंट प्रोटोकॉल्स को हैंडल कर सकता है। क्या कर सकता है? But it can handle different protocols. Now we have gateway and WiFi card. तो गेटवे क्या है भैया? <clears throat> इसका नाम तो बड़ा अच्छा है, गेट और वे। तो gateway is a network device. क्या है ये? It is a network device which is use to connect, which is use to connect dissimilar network. अब आपको ये बात ध्यान रखनी है, क्या ध्यान रखना है कि गेटवे में आप दो डिसिमिलर नेटवर्क को कनेक्ट कर सकते हो, ठीक है। So it establish a connection between local network and external network which are completely different in structure. जैसा कि मान लो आपका एक लोकल नेटवर्क है, आपका लैन है, एक, एक कंपनी का नेटवर्क है और आप इसको इंटरनेट से कनेक्ट कर रहे हो, तो इंटरनेट क्या है, एक एक्सटर्नल नेटवर्क हो गया, ओके, और हमारी कंपनी का नेटवर्क लोकल नेटवर्क हो गया। And these are both are completely different in structure. LAN अलग होगा, लैन अलग तरीके से हमने बना रखा होगा, लैन की टोपोलॉजी अलग यूज की होगी और हमारा जो एक्सटर्नल नेटवर्क है उसकी टोपोलॉजी अलग यूज हमने की होगी। Then we have WiFi cards. WiFi card क्या होता है? It is an it is an either an internal और external local area network adapter with a built in wireless radio and antenna. Basically अभी मान लो वाईफाई कार्ड की हेल्प से ही हम अपना वाईफाई यूज कर सकते हैं अपने डिवाइस के अंदर। और इसमें क्या चीज़ बिल्ट इन होती है? We have built in wireless radio and antenna, ठीक है, जिसकी हेल्प से आपका जो है वाईफाई सिग्नल्स इसमें ट्रांसमिट हो रहे होंगे। Because अगर सिग्नल ट्रांसमिशन के लिए कुछ नहीं होगा तो सिग्नल ट्रांसमिट कैसे होंगे। नाउ तो आज का टॉपिक हमारा समाप्त होता है। और एक बच्चे ने कल क्वेश्चन पूछा था, भैया ये स्लाइड्स हमें कहाँ मिलेंगी? तो बेसिकली ये स्लाइड्स नहीं है बेटा, ये मेरे खुद के handwritten Notes हैं जो कि आप ले सकते हैं, लिंक्स हमारे डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। सबसे पहला सवाल क्या है भैया, हमको नेटवर्क तो पता है, हमने काफ़ी सारी चीज़ें पढ़ ली है नेटवर्क के बारे में। प्रोटोकॉल्स क्या होते हैं? प्रोटोकॉल का मतलब है, आपने प्रोटोकॉल सुना जरूर होगा, सुना है ना? हम्म। प्रोटोकॉल का मतलब होता है that is basically there are a set of rules, set of rules and regulations. What? There is a set of rules and regulations for doing any work and that is known as your protocol. Okay, अब हम स्टैंडर्ड टर्म्स में बात करें, it is in networking a protocol is a standardized set of rules for formatting and processing data. यानी कि डेटा को हम किस प्रकार सेंड करेंगे, किस प्रकार डेटा रिसीव करा जाएगा, किस प्रकार डेटा को कन्वर्जन होगा, किस प्रकार उसका इंटरप्रिटेशन होगा, ये सभी चीज को हम कहते हैं that is protocol. Now protocol करता क्या है? It helps computer to communicate with one another. यानी कि प्रोटोकॉल की हेल्प से आपका जो एक कंप्यूटर है, that is computer number 1, can communicate with computer number 2। Okay, यानी आपस में जो कंप्यूटर्स में कम्युनिकेशन है हमारी वो पॉसिबल हो पाती है। सबसे पहले we have that is H T T P, that is we have H T T P and इसका फुल फॉर्म आपको ध्यान रखना है, it is hyper text transfer protocol. अब एच टी टी पी क्या होता है भैया? It is an application level protocol and it is widely used for viewing information of web page over internet. इसका काम क्या होता है? इसका काम ये होता है कि जो आपके उस पेज में, आपके उस पेज में जो इंफॉर्मेशन है उसको व्यू करने के काम में आता है। किस काम में आता है? That is is used for viewing information of a web page on internet. The next point is it consists of a set of request from the browser of a local computer to the web server and a set of responses going back to the web. यानी इसके अंदर क्या होता है? इसके अंदर होता है कि आपका जो ब्राउजर है, देखो आपका जो ब्राउजर वो क्या करता है, वो रिक्वेस्ट भेजता है, ठीक है, कि उसको क्या डेटा चाहिए, और उस रिक्वेस्ट के बेसिस पर डेटा उसको क्या होता है बेटा, रिसीव होता है, ठीक है। सो एच टी टी पी के पास क्या होती है, वो सारी रिक्वेस्ट होती हैं जो कि आपका browser, from the browser of a local computer, ठीक है, यानी कि लोकल कंप्यूटर क्या है, एक कंप्यूटर जो कि इंटरनेट से कनेक्ट नहीं है, ठीक है, एक local computer to the web server. कहाँ रिक्वेस्ट भेजी जाएँगी, आपकी रिक्वेस्ट भेजी जाएँगी वेब सर्वर को, ओके, और and a set of responses going back to the other way, यानी कि जो रिस्पॉन्सेज आपका वापस आ रहा है वो किसके पास होगा, एच टी टी पी के पास आपको मिल रहा होगा। Then HTTP is designed for use in the web application, okay, तो आप इस वाले पॉइंट को थोड़ा सा यहाँ पर इस तरह से HTTP design for use in the web application, इतना सा आप यहाँ से कवर कर सकते हैं। Now we have that is FTP. FTP, इन सब के बेटा फुल फॉर्म आपको याद कर लेने हैं। FTP that is file transfer protocol. FTP का, का जैसे नाम ही है फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल, यानी कि हम फाइल ट्रांसफर करने के लिए जो हमारा प्रोटोकॉल यूज होता है that is FTP. So FTP design to transfer files from one system to another, that is design from one system to another. Now using FTP, different people locating in different geographical locations can cooperate and work on a common project. यानी कि अगर मान लो कि एक तुम्हारा मित्र है जो कि घर पर है और।
और एक तुम्हारा मित्र है जो कि मुंबई में रहता है, और एक और तुम्हारा मित्र है that is he lives in Delhi. अब ये सभी आपस में अगर किसी भी एक कॉमन प्रोजेक्ट पर काम करना चाहते हैं, डेटा शेयर करना चाहते हैं, तो प्रोटोकॉल यहाँ पर क्या यूज होगा, FTP। Then we have FTP is designed to promote sharing of files and to encourage the indirect use of remote computers. FT को, FTP को बनाया क्यों गया था? इसको बनाया गया था ताकि हम फाइल्स को शेयर करें और साथ में हम रिमोट कंप्यूटर्स को, यानी कि कोई अगर दूर बैठा हुआ है तो उसके लिए भी हम थोड़ी फैसिलिटीज इंक्रीज कर रहे हो ताकि वो डेटा ट्रांसफर कर पाए। FTP के इस्तेमाल से आप किसी भी टाइप की जो फाइल है वो ट्रांसफर कर सकते हैं एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर पर। Then we have TCP and IP। क्या है? TCP and ip। अब TCP अभी मैंने आपको समझाया था, मैं दोबारा समझा रहा हूँ, ध्यान समझ लो जिन बच्चों ने लेक्चर्स नहीं देखे हैं, और जो बच्चे चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं मेक श्योर कि चैनल सब्सक्राइब करें, बिकॉज मोर देन 80% बच्चे जो हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं। TCP and IP is a set of two protocols. क्या होता है? TCP और IP क्या है? एक सेट है दो प्रोटोकॉल का। तो इसमें क्या क्या है? दो प्रोटोकॉल कौन कौन से हैं? TCP और IP। IP का मतलब है इंटरनेट प्रोटोकॉल, TCP का मतलब होता है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल। ये दोनों फुल फॉर्म अच्छे से ध्यान रख लेना, एक नंबर में आपसे पूछे जा सकते हैं। Then we have that is, अब देखो IP क्या करता है। IP तुम्हें बताएगा that is how packet of information send over network, यानी कि IP का काम है that is it tells, that is tells how packets will send over network. Okay, यानी कि आपका ये डेटा जो है किस प्रकार से ट्रांसफर हो रहा होगा एक नेटवर्क के अंदर। देन अब so an IP has a packet addressing method that lets any computer on the internet forward a packet to another computer that is a step closer to। आप इसको देखो, वही चीज़ बहुत ज़्यादा स्टैंडर्ड मैंने लिख रखी है, तो आप उसको थोड़ा सा कर सकते हो। ऑल्दो मैंने आपको ये TCP IP इससे पहले भी बता रहा, बताया था, तो वहाँ पे मैंने थोड़ा सिंपल लिखा हुआ था। Then we have that is the TCP ensures the reliability of data transmission and across internet connected network. इसका मतलब क्या है बेसिकली समझ लो। देखो बेटा, मान लो कि एक फाइल है, कोई भी डेटा है जो ट्रांसफर करा जा रहा है ए से बी के बीच में, ओके। अब यहाँ पे मान लो रास्ते बहुत ज़्यादा हैं, लाइक हम इसको पॉइंट में डिवाइड कर देता हूँ मैं, जैसे कि मान लो 1 2 3 4 5 6, ये सब आपस में कनेक्टेड हैं।
seven eight nine. Okay, now अब ये देखो, अब ip का काम क्या है? ip काम ये है कि ये डिसाइड करेगा कि आपका जो पैकेट है, आपको मैंने बताया था डेटा हमारा जो पैकेट में कन्वर्ट किया जाता है और उसके बाद और उसके बाद में ये नेटवर्क में भेजा जाता है। ओके ओके नाउ टीसीपी क्या करता है? टीसीपी इस ए पॉइंट पर, इस ए वाले पॉइंट पर डेटा को पैकेट्स में कन्वर्ट करेगा, ठीक है, and at the B point जो डेटा हमारा पैकेट्स में आया है उसको वापस से क्या करेगा, दैट इज रीअरेंज करेगा। क्या करेगा? उसको वापस से रीअरेंज कर रहा होगा। तो ये काम होता है हमारा टीसीपी का एंड ip का। ओके, सिमिलरली मैंने नेक्स्ट पॉइंट में लिखा हुआ है TCP check packet for errors and submit request for retransmission if errors are found. यानी कि अगर आपका कोई भी पैकेट, क्या होता है, अगर आपका कोई भी पैकेट वहां से गायब होता है, क्या हो जाता है, गायब हो जाता है, तो वो रिक्वेस्ट वापस से रेज करता है फॉर द रीट्रांसमिशन। क्या करता है? फॉर द रीट्रांसमिशन, ताकि जो है उसको वो इंफॉर्मेशन वापस एक प्रॉपर तरीके से वहां पर मिल जाए यूजर को। Then we have that is PPP. अब ये पीपीपी क्या है भैया? देखो, it is a point to point protocol. अब जैसे हमारा पॉइंट टू पॉइंट कनेक्शन था, पॉइंट टू पॉइंट हमने नेटवर्क बनाया था, अपना टोपोलॉजी मैंने आपको बताया था, एक नेटवर्क जो है एज अ सेंडर का काम करता है, रिसीवर का भी काम करता है। Then the PP is used with dial up internet connections including ISDN. It is a layered protocol in which which is used for the transmit transmission data over telephone lines. क्या होता है इसमें? इसमें जो आपका डेटा है वो ट्रांसमिट हो रहा है कहाँ? टेलीफोन्स लाइन में अपना डेटा ट्रांसफर ट्रांसमिट कर रहे हैं। Now it can provide connection, क्या प्रोवाइड करेगा? ऑथेंटिकेशन, ट्रांसमिशन यानी कि movement, encryption, security and compression of your data. Now यहां पर आपको फुल फॉर्म याद कर लेना है, दैट इज पीपीपी का फुल फॉर्म याद कर लेना है और एसएलआईपी फुल फॉर्म याद कर लेना है, that is serial line internet protocol. जितने मैक्स फुल फॉर्म आपको यहाँ पे याद हो जाएंगे उतना इस चैप्टर से फुल फॉर्म में गलतियां नहीं हो सकती। मुझे पता है फुल फॉर्म बहुत ज्यादा है। मेरे टाइम पे भी जब मैं एग्जाम से पहले बेटा बैठा हुआ था, चीजें सोच रहा था, तो मेरे को जो दिक्कत फेस करनी पड़ी थी दैट वाज कि बस फुल फॉर्म जो है ना वो वही आ जाए जो मुझे याद है, क्योंकि फुल फॉर्म में मुझे दिक्कत हो रही थी, क्योंकि काफी ज्यादा फुल फॉर्म हो जाते हैं। Then we have protocol used in emails. ये ऐसा टॉपिक है जो कि मुझसे वाइवा में पूछा गया था इसके बारे में और मैंने बिल्कुल सही जवाब वहां पर दिए थे। नाउ बात करते हैं प्रोटोकॉल्स का, फिर वही मतलब यहाँ पर भी निकलेगा कि वही सेट ऑफ रूल्स है जो हम यहाँ पर यूज कर रहे हैं। तो प्रोटोकॉल कौन कौन से होते हैं? I M A P, P O P three, S M T P and S T T P. अब आई एम ए पी क्या होता है? That is.
इंटरनेट मैसेज एक्सेस प्रोटोकॉल, इसका काम क्या भैया? इसका काम है it is an standard protocol for accessing email from local server. क्या काम बेटा? इसका काम है accessing email from local server. Server से अगर लोकल सर्वर यानी कि कोई आपने छोटा सा नेटवर्क बना हुआ है तो सर्वर से अगर आपको ईमेल फैच करना है तो हम यूज करेंगे IMAP का। अब now it requires only a small data transfer, it works well with slow connection like modem. जो IMAP है ये आपका स्लो कनेक्शन में भी काम कर रहा होगा, इसे कोई दिक्कत नहीं होगी। इसका मतलब क्या हम ये कह सकते हैं कि जो बाकी अदर हमारे प्रोटोकॉल्स है वो स्लो कनेक्शन में उन्हें तकलीफ हो सकती है। Then we have POP3। POP3 मतलब पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल 3। तो इसमें क्या होगा, it is use to retrieve email for a single client. ये क्या करता है, ये ईमेल को फेच करेगा सिर्फ एक सिंगल क्लाइंट के लिए। Okay, it allow to access mail offline and thus needs internet, thus need less internet time. यानी कि आप, आप अगर आपके जो ईमेल्स है वो लोड रखें तो आप ऑफलाइन भी ईमेल्स को एक्सेस कर सकते हैं। इसका एक ये पॉइंट है। And you need less internet time. Now to access the message it has to be download. Obviously बात है, अगर आप फॉर एग्जांपल यूट्यूब में भी वीडियोस अगर आप डाउनलोड कर लेते हो तो अगर आपका पास नेट नहीं है तो हम उन चीज़ों को बाद में देख सकते हैं। सिमिलरली जो है चीज़ें बेटा POP3 के साथ में हो रही होती है। Then we have SMTP। SMTP क्या होता है? Simple mail transfer protocol. Full form आपको याद रखना है। Now SMTP is used to send emails over the internet. इसका इस्तेमाल क्या करते हैं हम? इसका इस्तेमाल करते हैं अगर हमें ईमेल सेंड करना है कहां पर, इंटरनेट की हेल्प से। Then it handles sending and receiving of message between email servers over a TCP network. क्या करता है, सेंडिंग और रिसीविंग में ये, ये संभालता है, ठीक है, बिटवीन ईमेल सर्वर, जो आपके ईमेल सर्वर लगे हुए हैं उसमें, एंड टीसीपी और आईपी के साथ में। Now this protocol along with sending emails also provide the feature of notification for incoming mails. देखो आपने देखा होगा आपके पास जब ईमेल आता है तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाता है। वो कैसे मिलता है? SMTP की वजह से। तो क्या हो गया, ये इसका एक एडिशनल फीचर है। और बेटा मेरे नोट्स में आपको कुछ कुछ ऐसी चीजें मिलेंगी जो शायद आपकी बुक में भी नहीं लिखी हुई है, और अगर आप ऐसी चीजें लिख दोगे अपने एग्जाम में पूछी जाए तो, तो एक आपका अच्छा इंप्रेशन वहां पर पड़ रहा होगा। Okay, then we have the last protocol that is HTTP, that is hypertext transfer protocol. इस प्रोटोकॉल का यूज क्या होता है, इसका फुल फॉर्म बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। It is used, it is a protocol that is used to access data on the WWW। यानी कि WWW से अगर आपको जो भी डेटा इंटरनेट से आपको फेच करना है, क्या करना है, ये हमारा इंटरनेट है और आज से आपको कुछ भी डेटा अगर चाहिए, क्या चाहिए, कुछ भी डेटा की अगर आपको नीड है, देन हम क्या करेंगे, then we will use W W W, sorry then we will use HTTP। Okay, W W का लोम याद कर लेना, वैसे हर बच्चे को याद होगा, बहुत आप लोगों ने रटा होगा बेटा, it is world wide web. Now The HTTP protocol can be used to transfer data. अब देखो इसमें हम किस किस फॉर्म में डेटा को ट्रांसफर कर सकते हैं एचटीटीपी की सहायता से। That is we have in the form of plain text. Plain text का मतलब होता है नॉर्मली टेक्स्ट लिखा हुआ। हाइपर टेक्स्ट, हाइपर टेक्स्ट का मतलब बताओ क्या होता है, कोई बताएगा? हाइपर टेक्स्ट का मतलब होता है कि ऐसा टेक्स्ट अगर आप जिस पे क्लिक कर रहे हो तो उसको क्लिक करने के बाद एक नए पेज पर आ जाते हो। ओके, आपने पढ़ा भी होगा, आपने टेंथ वगैरह में पढ़ा, एचटीएमएल वगैरह पढ़ी होगी तो आपको पता होगा हाइपर, ठीक है, हाइपर टेक्स्ट हम कैसे क्रिएट कर लेते हैं। ओके, ठीक है, मतलब बेटा आपका हाइपर टेक्स्ट का वही होता है। Then we have audio, video and so on. So there are various types of data. Now that is wireless and mobile computing. Now what is wireless computing? It is simply data communication with the use of landlines. यानी कि हम विदाउट वायर्स, विदाउट वायर हम अपना डेटा कैसे ट्रांसफर कर रहे हैं, इसको हम बोलेंगे that is wireless computing. Now what is mobile computing? भैया मोबाइल कंप्यूटिंग है क्या? देखो मोबाइल कंप्यूटिंग का मतलब है that is the computing device is not continuously connected to the base of central network. यानी कि हमारी जो डिवाइस है वो क्या है, कंटिन्यूअस कनेक्टेड नहीं है। ठीक है, जब जरूरत होती तब कनेक्ट हो रही है, जब जरूरत नहीं है तो हम डिस्कनेक्ट भी कर पा रहे हैं। जैसे आप देखते हो कि आपको जब इंटरनेट की जरूरत तब आपने ऑन किया, वरना आप डेटा ऑफ करके भी अपना काम कर पा रहे होते हो। नाउ ये wire wireless mobile computing technologies जिसके बारे में बात कर रहे हैं। सबसे पहला हमारे पास है that is we have GSM, that is we have GSM. अब जीएसएम का फुल फॉर्म क्या है? इन सब के फुल फॉर्म आपको सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए होने वाले हैं, that is global system for mobile communications. क्या फुल फॉर्म है? Global system for mobile communications. Now it is one of the leading digital cellular system. मैंने चीजें आपके लिए पॉइंट में लिख रखी हैं ताकि आपको अगर कुछ पॉइंट्स डिलीट भी करने हो आपको अपने हिसाब से पॉइंट्स को याद रिमेंबर कर सकते हो। Now to connect the specific server providers these different countries, in these different countries GCM user, GSM users, you simply switch subscriber identification module. Basically क्या होता है कि अगर हमको अलग-अलग सिम में यूज करना है जीएसएम, तो उसका वहां पर जो भी सिम्स अवेलेबल होंगी हम उसका यूज करेंगे। सिम का फुल फॉर्म क्या हो गया? Subscriber identification module. साफ भाषा में अगर हम बात करें कि अगर हम इंडिया में रहते हैं तो इंडिया में जो जीएसएम प्रोवाइडर्स हैं, यानी जो सिम्स अवेलेबल हैं कंपनीज की, वो यूज करेंगे तभी हम यूज कर पाएंगे इस जीएसएम को। ओके, अगर हम दूसरी कंट्री में जाएं, अमेरिका में जाएंगे, तो हमें वहां की जो प्रोवाइडर्स होंगे उनकी सिम लेनी पड़ेगी। Then we have SIM cards are small removable disc that slip in and out of GSM cell phone. SIM cards क्या होते हैं भैया? भैया सिम कार्ड्स बहुत छोटे होते हैं वैसे भी, इतने, ठीक है, बहुत छोटी सी चिप होती है जो यूजुअली आप अपने फोन में इंसर्ट कर सकते हैं और फिर आप उसको निकाल के भी दूसरे फोन में यूज कर सकते हैं। नाउ जीएसएम का काम कैसे करता है? तो GSM uses a narrow band. क्या यूज करता है GSM? That is it uses narrow band. नाम क्या है इसका? टीडीएमए। क्या नाम है? TDMA, which allows eight simultaneous cells on the same radio frequency. क्या होता है कि भैया एक सेम रेडियो फ्रीक्वेंसी पर एट सेल्स जो हैं वो इजीली काम, इजीली डेटा एक्सचेंज कर पा रहे होंगे। टीडीएमए का फुल फॉर्म क्या है? टीडीएमए का फुल फॉर्म है that is time division multiple access. क्या फुल फॉर्म है? That is time division multiple access. Now GSM systems use encryption to make phone calls more secure. GSM system क्या करता है भैया? इंक्रिप्शन मेथड का यूज करता है जिससे कि आपकी जो फोन कॉल्स हैं वो सिर्फ आप जिससे बात कर रहे हैं वही सुन सकता है। Now there is IDEN. अभी आईडीईएन क्या होता है? IDN is integrated digital enhance network. ये क्या है? It is a system that was introduced by Motorola and used by Nextel. इसको इंट्रोड्यूस किया किसने? मोटोरोला ने सिस्टम लेके आया और इसको यूज किया गया नेक्सटेल के द्वारा। जितने फुल फॉर्म आपकी बुक से बन सकते थे सारे फुल फॉर्म मैंने इसमें मेंशन कर रखे हैं और आप इसको देख सकते हैं। अगला सवाल आ सकता है भैया what is SIM card? SIM card क्या होता है? तो सिम कार्ड का फुल फॉर्म क्या है? That is subscriber identification module. Okay, अब ये होता क्या है? तो SIM card is actually a tiny computer chip that gives a cellular device to its unique phone number. SIM card की वजह से क्या होता है, हर डिवाइस का एक यूनिक फोन नंबर होता है। नाउ सिम की मेमोरी होती है, आपने अगर सिम को देखोगे तो उसमें मेमोरी लिखी होती है। So SIM have 16 to 64 KBs of memory. Now 128 KBs भी अवेलेबल हो गई है। Second we have that is CDMA. CDMA का मतलब होता है that is code division multiple access. That is code division multiple access. It uses spread spectrum techniques where data is sent in small pieces over number of discrete frequencies. तो आपने देखा जीएसएम क्या करता है? जीएसएम एक फ्रीक्वेंसी के अंदर एक सिंगल एक ही फ्रीक्वेंसी पर आपका जो है eight cells of data transmit होता है, लेकिन यहाँ क्या होता है, आपका जो डेटा है वो अलग-अलग फ्रीक्वेंसीज पर काम करता है। अब बेटा आजकल अब बहुत ही कम लोग होंगे आप में शायद जिनको पता होगा कि पहले जो फोन्स हमारे आया करते थे that is GSM. GSM अगर फोन है तो उसका फीचर है, सीडीएमए अगर फोन है तो उसका फीचर हुआ करता था। भैया जीएसएम का मतलब क्या होता था? जीएसएम का मतलब ये होता था कि आप इस फोन के अंदर कोई भी सिम कार्ड यूज कर सकते हैं। क्या कर सकते थे? हम इस फोन में कोई भी सिम कार्ड यूज कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल हम मान लेते हैं नोकिया का फोन है तो हम इसमें हम डाल सकते हैं that is your Jio use कर सकते हैं, जियो तो वैसे अभी आया, एयरटेल यूज कर सकते हैं, आइडिया यूज कर सकते हैं, वोडाफोन यूज कर सकते हैं। पहले एक टाइम की बात कर रहा हूँ, अब तो वीआई हो गया। अगर हम सीडीएमए की बेटा बात करें, सीडीएमए में क्या होता था कि सीडीएमए में आप सिंगल सिम यूज कर सकते हो सिर्फ, ठीक है, सिंगल सिम।
सिंगल सिम से मेरा मतलब ये है कि आप उसमें एक ही कंपनी का सिम यूज कर सकते थे। ओके, जैसे कि आता था इसमें आप टाटा डोकोमो का सिम यूज कर सकते थे। पहले टाटा डोकोमो अगर आपने सुना हो नाम, बेसिकली कंपनी थी। Now third one is W L L. W L L क्या होता है? W L is short for wireless in local loop. तो इसके दो शॉर्ट फॉर्म हो सकते हैं, डब्ल्यू एल एल और विल. इसमें आई आपका स्मॉल रहेगा। Then we have in this telephone provided is expected to be as good as wired provide, good as wired phone. यानी कि इसमें जो आपकी क्वालिटी रहेगी, so its voice quality must be high. A subscriber carrying out long conversation must not be related with quality. आपकी जो क्वालिटी रहती है बात करते हुए वो बिल्कुल हाई क्वालिटी इसमें मेंटेन रहती है। ओके, नाउ इसमें, uh, डब्ल्यू एल एल में क्या होता है, that is one must be able to use speaker phones and cordless phone and parallel phones. Okay, इन तीनों को हम इसमें यूज कर सकते हैं। एडवांटेज क्या है डब्ल्यू एल एल के? एडवांटेज ये है that is it offers better bandwidth than traditional traditional telephone system. जो हमारा नॉर्मल टेलीफोन सिस्टम है उससे ज्यादा हमें यहाँ पर बैंडविड्थ अवेलेबल देखने को मिल रही है किसके अंदर, डब्ल्यू एल एल के अंदर। Then it is better customer service feature and quality can be provided. W W L L के जो भी हैं क्या है, ज्यादा अच्छे इनके कस्टमर सर्विस फीचर्स अवेलेबल हैं जिसकी वजह से आप इसको प्रेफर करा जा सकता है। W L L system support high quality data transmission, okay, signaling services and all the most advance computer service features. Now we have GPRS, that is GPRS. GPRS क्या होता है, इसका फुल फॉर्म क्या है? जनरल पैकेट रेडियो सर्विस। क्या फुल फॉर्म बेटा? General packet radio service. Full form याद कर लेना, मैं बार बार ये चीज बोलता आ रहा हूँ, हर लेक्चर में मैंने आप लोगों को बोला है, तो मेक श्योर कि आप इसको ध्यान दें। So it is used for wireless communication using a mobile device. That is, it is used for wireless communication using a mobile device. क्या करता है ये? It is a technology for radio transmission. क्या है टेक्नोलॉजी में? Radio transmission of small packets of data, specially ESP का मतलब है specially between mobile devices and internet. यानी कि मोबाइल डिवाइसेस और इंटरनेट के बीच में जो आपका डेटा, डेटा ट्रांसफर हो रहा है वो किसके थ्रू होता है? जीपीआरएस। जीपीआरएस क्या करता है? रेडियो ट्रांसमिशन का यूज करता है और डेटा को क्या करने के लिए, ट्रांसपोर्टेशन, एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए। अगला सवाल है भैया जीपीएस काम कैसे करता है? तो GPS provides a high speed data transfer typically between 56 K bits per second to 110 K bits per second. A user of GPRS network is charged only for the amount of data is sent or received as opposed to the duration of connection.
तो आपने पहले देखा होगा, अब तो आपका डेटा हमेशा ही ऑन रहता है, अब से जियो आ गया है, लेकिन पहले क्या हुआ करता था कि हमें जितना काम है उतना ही उतना ही डेटा ऑन करते थे, बाकी हम ऑफ करते थे, बिकॉज डेटा पहले बहुत ज़्यादा महंगा था। सो, आपने देखा होगा जितना ड्यूरेशन के लिए आपने नेट यूज किया आपका उतना ही, जितना डेटा आपका डाउनलोड हुआ है, the amount of data is sent और द रिसीव्ड या डेटा जो डाउनलोड किया या फिर आपने अपलोड करा है उसके हिसाब से आपका जो हमारे पास रिचार्ज होता था उसमें से कट जाता था। ठीक है, अब बात करेंगे अब one G, two G, three G, four G, five G network के बारे में। जी का मतलब होता है जनरेशन, ठीक है, किस जनरेशन का नेटवर्क आप यूज कर रहे हैं। So G refers to the generation of underlying wireless network technology. One G की हम बात करें, one G networks, it is considered be the first analog cellular system. क्या था ये? It was the first analog cellular system, start हुआ था नाइनटीन एटीज में। It is purely design for voice calls and almost no consideration for data services. One G network को डिजाइन करा गया था सिर्फ वॉइस कॉल के लिए, इसमें कोई भी डेटा सर्विसेज आपकी नहीं थी, डेटा सर्विसेज के लिए इसको डिजाइन करा ही नहीं गया था। देन इसके बाद आता है बेटा टू जी नेटवर्क। टू जी में हमारे पास आ जाता है G S M, C S D M A one and D A M P S. तो इसमें क्या टू जी नेटवर्क में it was the first digital cellular system launch early eighteen nineteen eighties. ये आपका इंटरनेट के लिए इसको लॉन्च करा गया था। तो इसमें क्या था, that is it offered improved sound quality, better quality and high total capacity. One G comparison में इसमें आपकी साउंड क्वालिटी ज्यादा अच्छी थी और ज्यादा सिक्योरिटी भी थी। मैं अगर अपनी पर्सनली बात करूं तो मेरा मैंने टू जी भी यूज करा है, टू पॉइंट फाइव जी भी यूज करा हुआ है। Then we have two point five G network. तो ये क्या है, इसमें कुछ और इन्होंने अनाउंस किया होगा। इट आर द, ठीक है, इट वाज इट वाज द, थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, ठीक है, it was the it was the enhanced version of 2G networks with theoretical data rates up to 104 kbits per second. Basically क्या था, जो हमारा 2G नेटवर्क था ना, उससे 2.5G में यहाँ पे क्या बढ़ाई गई थी, स्पीड बढ़ाई गई थी, ठीक है, बात समझ में आई ना। 3G की बात करते हैं तो 3G बेसिकली क्या है, there are new cellular networks that have data rates of 384 kbits per second and more. Basically 2.5G comparison में 3G में हमारी जो स्पीड है वो और इंक्रीज हो गई, that is 384 kbits per second. Then इसके बाद 4G नेटवर्क आते हैं। It is a mobile multimedia network system with any time anywhere global mobility support, integrated wireless solution and customise personal service. Basically इसमें कहने का मतलब साफ साफ इतना सा है कि आपका ग्लोबल मोबिलिटी सपोर्ट, बेटा सेकेंड, आप कहीं भी चले जाओ आपको 4G networks available रहेंगे। एंड साथ में स्पीड का फैक्टर हमें हमें कंसीडर करना है, हर जनरेशन में जैसे जनरेशन हमारी बढ़ेगी स्पीड हमारी बढ़ती चली जाएगी। जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी हमारी चल रही है that is we have 5G networks की बातें कर रहे हैं अभी, और आप सब यूज भी कर रहे होंगे, मैं भी यूज करता हूँ 5G network को, ये कभी कभी चलता है कभी नहीं चलता। It is the fifth generation of wireless communication technology supporting cellular data network. It pro, it promised to provide speed up to 100 GBs per second. कितना डेटा ट्रांसफर हो रहा है? 100 GBs per second तक की स्पीड जो है ये प्रॉमिस करता है 5G। ऑल्दो अगर तुम्हें एक बात बताऊं, जो 4G, अ, 4G की जो एक्चुअल स्पीड होती है that is 150 Mbps, लेकिन वो भी हमारी नहीं आती है। ओके, कवरेज पे भी डिपेंड करता है, आपने जो पैक रिचार्ज किया उस पर भी डिपेंड करता है, आपका service ISP internet service provider जो है उस पर भी डिपेंड करता है। सो 5G की जो स्पीड है, जो एक्चुअल स्पीड है 100 Gbps। Now so 5G is set to be 40 to 100 times faster than 4G। Okay, now अब इसमें क्या है, कुछ और मोबाइल कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजीज हैं, इनकी थोड़ी बात कर लेते हैं हम। ओके, इसमें बेसिकली आप इसको थोड़ा एक रीडिंग कर लेना। इसमें आपको याद क्या करना है, आपको ये पता करना है, इसमें मैं आपको टिक कर दे रहा हूँ कि CDMA को बेसिकली किसने डेवलप किया था, CDMA को डेवलप किया था क्वालकॉम ने। एंड HSP का फुल फॉर्म जान लो, it stands for high speed packet access. तो बेसिकली क्या करता है कि जब आप कुछ भी डाउनलोड कर रहे होते हो तो आपको इसमें डेटा स्पीड थोड़ी अच्छी मिल जाती है HSPA होने की वजह से। ओके, then LTE का फुल फॉर्म आपको याद करना है। ओके, एंड इसके बाद WiMAX का फुल फॉर्म जरूर याद कर लेना, world wide interoperability for microwave access, because इसका फुल फॉर्म जो है थोड़ा सा अनएक्सपेक्टेड हो जाता है, बिकॉज इसमें वर्ल्ड वाइड के बाद इंटरऑपरेबिलिटी आता है। ओके, जब मैं याद किया करता था तो हमें थोड़ा सा दिक्कत होती थी। Then we have mobile processor की थोड़ी सी बात कर लेते हैं। मोबाइल प्रोसेसर, आजकल हम जब भी बेटा नया मोबाइल खरीदते हैं हम क्या देखते हैं, हम ये देखते हैं भैया इस फोन के अंदर तो, अ, स्नैपड्रैगन है, ठीक है, इस फोन के अंदर इतने नैनोमीटर का प्रोसेसर है, इस फोन के अंदर ये प्रोसेसर है, ठीक है, किसी में 710 है, किसी में 660 है, ठीक है, अब तो अभी एट, अ, 8110 आया है शायद। तो basically the element that is responsible for speed, efficiency and battery life of your smartphone is known as processor. आपका फोन कितना तेज चलेगा ये किस पर डिपेंड करता है कि आपके फोन में कितना अच्छा प्रोसेसर लगा हुआ है।
So there are various processors. Okay, बात करते हैं हम, इसमें काफी सारे पार्ट होते हैं प्रोसेसर में जो आपका प्रॉपर काम करते हैं। देखो सीपीयू और central processing unit we have, that is क्या करता है ये, it receives command and make instant calculations and send signals throughout your device. जो इसको सिग्नल मिलेगा उसके बेसिस पर ये काम कर रहा होगा। आपने टर्म सुना होगा बेटा जीपीयू। जीपीयू क्या होता है? Graphics processing unit. It assist the CPU by handling the visual even for games and other graphical rich application. Basically क्या करता है ये सीपीयू की सहायता करता है किस चीज को हैंडल करने में, ग्राफिक्स को हैंडल करने में। ओके, बात समझ में आई ना? We have the most important thing here, that is camera ISP, image signal processor. तो आपने देखा होगा जितने भी एंड्रॉइड और जो आईफोन वाले यूज होते हैं जो आपस में लड़ते रहते हैं, किस वजह से कि भैया मेरा कैमरा बेटर है और मेरा कैमरा बेटर है। अब होता क्या है जनरली कि आईफोन्स के अंदर इनका आईएसपी ज्यादा अच्छा होता है, that is image signal processor. Okay, तो वो जो इमेज, पहली बात तो उसका हार्डवेयर ही अच्छा है, ठीक है, हार्डवेयर भी उसका कई बेटर है। तो आपको ये चीज देखने को मिलती है कि आईफोन्स में नंबर ऑफ पिक्सल्स जो होते हैं वो आपको कम दिखते हैं, एक्चुअली उनका हार्डवेयर पहली चीज अच्छा है, दूसरा वो जो प्रोसेसिंग है उसकी वो भी ज्यादा अच्छी है, इस वजह से जो आउटपुट आता है वो आपको अच्छा देखने को मिलता है, उसमें डिटेल्स ज्यादा मिल रही होती हैं। तो ये क्या करता है, it provides instant image capture. देखो आप आईएसपी की वजह से बेटा इंस्टेंट इमेज तुरंत फोटो खींच पाते हैं, तुम कैमरा खोलते तुरंत फोटो खींच जाती है, किस वजह से? आईएसपी की वजह से, इमेज सिग्नल प्रोसेसर की वजह से। हाई रिजोल्यूशन सपोर्ट, जो तुम फोटो खींचते हो ना फोर के में एकदम, वो इसी की वजह से होती है। साथ में इमेज स्टेबलाइजेशन, कभी कभी क्या होता है हम हिला देते हैं और फिर भी फोटो खींच जाती है, तो वो इमेज स्टेबलाइजेशन की वजह से हो जाता है। और भी काफी एनहेंसमेंट्स होते हैं आपके, फिल्टर वगैरह आप लगा के फोटो खींच सकते हो, वो सारा इसी की वजह से हो रहा होता है। Then we have audio and video. So इसके लिए क्या होता है, डेडिकेटेड यूनिट होता है एक फोन के अंदर जो आपका ऑडियो और वीडियो को संभाल रहा होता है। Then we have radio, RF transceiver, ठीक है, transceiver and three G four G modem. तो इसका काम क्या होता है, that is it receives and transmit voice connections and the modems enable your phone to send receive digital signals over high speed cellular data network और wifi connections. Okay, some mobile processor are Samsung का आप सॉरी स्नैपड्रैगन का 835, सैमसंग का हो गया एक्सिनोस 8890 और एप्पल का 812। अभी तो एप्पल का ये 15 चिप आ चुकी है latest. Now we have some more terms, SMS, short message service, full form इसका याद कर लो। This will be the last last lecture for this chapter. So I am trying कि जो जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो आपको समझा दी जाए और आपका ज्यादा टाइम ना लिया जाए। It is the transmission of short text message to and from a mobile phone, fax machine और एन आईपी एड्रेस। बेसिकली हम एसएमएस भेजते हैं तो क्या होता है कि एक शॉर्ट मैसेज जो है वो हम अपना एक फोन से दूसरे फोन पर भेज सकते हैं या हम फैक्स मशीन के थ्रू भी सेंड कर सकते हैं।
Then we have chat option here. Chat का मतलब क्या है, आप बेसिकली एक रियल टाइम एनवायरनमेंट में, ठीक है, आप किसी इंसान से बात कर रहे हो, ऐसे आप व्हाट्सएप पे चैट करते हो ना, सिमिलर वही है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग का मतलब क्या है, तुम वीडियो कॉल करते हो, उसका मतलब हो गया video conferencing, that is you can communicate with a person, यानी आप अपने मित्र के साथ में बात कर सकते हो इन रियल टाइम एनवायरनमेंट, यानी कि जो आप बोल रहे हो तुरंत वहां पहुंचेगा, बहुत ज्यादा डिले वहां पर नहीं रहेगा। Then protocols for chat and video conferencing, तो ये थोड़ा इंपॉर्टेंट हो सकता है, पूछा जा सकता है आपसे। तो चैट के लिए हमारा प्रोटोकॉल होता है आईआरसी, इंटरनेट रेडी चैट, और वीडियो के लिए होता है that is H point three two three and SIP, sensational session initiation protocol. ये दो बात आपको ध्यान रखनी है, जितने फुल फॉर्म प्रैक्टिस कर लो उतना आपके लिए फायदा होगा। Then we have voice over protocol, VoIP. So it is a technology that enables voice communication over the internet through the compression of voice into packets that can be efficiently transmitted over data network and then converted back into the voice at the end. इसका मतलब साफ-साफ ये है कि आपकी जो वॉइस है वो इंटरनेट की हेल्प से ट्रेवल कर सकती है, ठीक है, इंटरनेट की हेल्प से हम डेटा को ट्रांसमिट कर सकते हैं। वॉइस को पहले हम क्या करेंगे, पैकेट्स में कन्वर्ट करेंगे, देन रिसीवर एंड पर हमारी जो पैकेट्स है वो पहुंचकर असेंबल हो जाएंगे और वापस से वो वॉइस बन जाएंगे। Okay, so the most common protocol हम यूज करेंगे that is internet protocol IP. Now connecting wirelessly to internet, that is we have last topic here. So दो मोस्ट कॉमन वेज हैं हमारे पास। पहला है वाईफाई। वाईफाई सब चलाते हैं। वाईफाई फुल फॉर्म बताओ, फुल फॉर्म है वायरलेस फाइडेलिटी। ये क्या करता है, it helps to connect to the internet without a direct line from PC to ISP. Without wire हम अपने इंटरनेट को यूज कर सकते हैं अपने डिवाइस के अंदर। आईएसपी का मतलब है इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, ठीक है, यानी कि अगर आपका सिम कार्ड एयरटेल का है तो आपका आईएसपी कौन हुआ, एयरटेल। अगर आपका सिम कार्ड जियो का है तो आपका आईएसपी कौन हुआ, Jio. Okay, make sure that your WiFi is security enabled so that hackers could not steal your data. आप जब भी पब्लिक प्लेसेस में जाएं तो ये मेक श्योर करें कि आप कोई भी ओपन सिक्योरिटी वाईफाई कनेक्ट ना करें। थोड़े से डेटा के चक्कर में आप अपना कुछ पर्सनल डेटा जो है वो वहां पर लीक कर सकते हैं, आपका फोन हैक हो सकता है। तो इन चीजों से थोड़ा ध्यान से बचें। Then we have WiFi hotspot. Hotspot का मतलब क्या होता है? हॉटस्पॉट का मतलब होता है कि भैया एक ऐसी जगह जहां पर आपको वाईफाई एक्सेस मिल रहा है। जैसे कि आप अपने मित्र का, आपने कईयों, कई अपने लोगों ने अपने दोस्तों का वाईफाई हॉटस्पॉट बना रखा होगा, है ना, तो तुम उनसे डेटा मांगते रहते होगे और वो तुम्हें दे देते होंगे। लेकिन ये बात ध्यान रखना, जब मित्र का डेटा खत्म हो जाए तो दोबारा दोस्ती निभाना और उसको भी डेटा अपना यूज करने देना।
ठीक है। Then we have WiMAX. So WiMAX क्या होता है? It is a wireless digital communication system. भैया क्या है ये? ये एक वायरलेस डिजिटल कम्युनिकेशन सिस्टम है। Okay, it can provide broadband wireless access up to 30 miles of fixed distance. यानी कि देखो हॉटस्पॉट में क्या होता है, हॉटस्पॉट की लिमिटेड रेंज होती है कि हम सिर्फ उतने ही एरिया में प्रोवाइड करा सकते हैं। लेकिन वाईमैक्स में क्या होगा कि आप 50 किलोमीटर्स तक, 50 किलोमीटर्स तक आप आराम से इंटरनेट एक्सेस प्रोवाइड करा सकते हो। यूजुअली क्या होता है कि इसको लिमिट कर दिया जाता है, that is up to 100 to 300 feet, that is up to 30 to 100 metres तक हम इसको लिमिट कर देते हैं, बट हम इसको यूज कर सकते हैं 50 किलोमीटर्स तक। So this was the last lecture for this chapter and we will be announcing our free revision series soon. अगर आपको ये नोट्स चाहिए तो मेक श्योर करना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक्स मिल जाएंगे, वहां से आप इन नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेक श्योर करना कि चैनल को सब्सक्राइब करो, साथ में अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कर देना। मिलेंगे हम सभी नेक्स्ट वीडियो के साथ में।